नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फाइव मिनट लर्निंग में। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो ICICI प्रूडेंशियल का GOLD ETF है वो क्या होता है। दोस्तों, इसको हम शॉर्ट फॉर्म में ICICI GOLD भी बोलते हैं दोस्तों। तो ICICI GOLD क्या है दोस्तों? ICICI GOLD एक etf है जो कि क्या करता है, गोल्ड के प्राइस को ट्रैक करता है। मतलब इसका ये सिंपल सा मतलब हुआ कि जैसे जैसे गोल्ड का प्राइस ऊपर जाएगा वैसे वैसे आपको इस etf का प्राइस भी ऊपर जाएगा दोस्तों। अगर आपको पता नहीं है कि etf क्या होता है दोस्तों, etf का मतलब ये होता है कि etf एक कलेक्शन होता है, या तो स्टॉक्स का, या तो बॉन्ड का, या तो गोल्ड का। मतलब हम किसी स्टॉक को एक बास्केट बना देते हैं, या बॉन्ड को या गोल्ड को हम एक बास्केट बना के हम बेचते हैं, तब उसको हम etf बोलते हैं। और आपको etf क्या होता है ये पता नहीं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, पहले उस वीडियो को देख लीजिए। अगर आपको पता है कि etf क्या होता है तो अभी मैं आपको ICICI GOLD के बारे में पूरी डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ दोस्तों। तो ICICI GOLD का पोर्टफोलियो क्या है, पोर्टफोलियो पोर्टफोलियो क्या है इसका? तो ICICI GOLD का पोर्ट पोर्टफोलियो इसमें हंड्रेड परसेंट गोल्ड है दोस्तों, उसके अलावा इसमें कुछ नहीं है। मतलब ICICI क्या कर रही है, आपके बदले में गोल्ड खरीद रही है और जो ये etf है इसको स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट कर दिए, तो जैसे जैसे गोल्ड का प्राइस ऊपर जाएगा आपको उसका बेनिफिट मिलने लगेगा। तो इन कंक्लूजन ये बोल सकते हैं कि अगर आप ICICI GOLD खरीद रहे हैं तो इसका मतलब आप ये सीधा सीधा बोल सकते हैं कि आप गोल्ड खरीद रहे हैं। जैसे जैसे गोल्ड का प्राइस ऊपर जाएगा आपको भी उसी का बेनिफिट मिलेगा ICICI GOLD में। दोस्तों अब सवाल ये होता है कि हम जाके फिजिकल गोल्ड क्यों ना ले लें, हम ये ICICI GOLD को क्यों ना लें। दोस्तों इसके तीन चार बेनिफिट हैं जिसको मैं आपको अभी एक्सप्लेन करने वाला हूँ। जैसे कि अगर आप दुकान से जाके गोल्ड खरीदते हैं दोस्तों, आपको वहाँ पे मेकिंग चार्जेस देना पड़ता है सोने के ऊपर, जो कि आठ से दस परसेंट का होता है। फिर आपको जीएसटी पे करना पड़ता है पाँच दस परसेंट जो भी एप्लीकेबल होता है जीएसटी गोल्ड के ऊपर। तो जो गोल्ड खरीदने आप जा रहे हैं उसमें आपको पंद्रह से बीस परसेंट ज़्यादा चार्ज देना पड़ेगा अगर आपको फिजिकल गोल्ड लेना है। और इसमें क्या है, जैसे कि आप अगर दुकान से गोल्ड लेते हैं, अगर आपको मान लीजिए कभी गोल्ड को बेचना पड़ गया उसके बदले आपको पैसे चाहिए, तो क्या है कई बार दुकानदार आपको एग्जैक्ट gold price नहीं देते, कुछ कम कर देते हैं, कुछ मतलब ख़रीदते समय ज़्यादा में बेचते हैं और फिर जब हम उनको बेचने जाते हैं तो हमको ज़्यादा चार्ज करते हैं और हमको कम पैसे देते हैं वो सेम गोल्ड के लिए। तो मतलब उसको बाय सेल करना भी ईजी नहीं होता। अगर आप ICICI GOLD खरीदेंगे तो आप डीमैट अकाउंट से इसको सिंपली जब भी आप चाहें बेच और ख़रीद सकते हैं। और हम लोग कई बार घर में गोल्ड लेते हैं तो हम क्या करते हैं, बैंक में जाके लॉकर लेते हैं उसके सिक्योरिटी के लिए, इसको सिक्योर रखना भी ज़रूरी है। तो मतलब उसका भी हमको चार्जेस देना पड़ता है, वो चार्जेस भी हम बचा बचा सकते हैं अगर हम डीमैट अकाउंट में सिंपल गोल्ड खरीदते हैं तो उसमें सिक्योरिटी भी हमको ज़्यादा मिल जाती है। तो ये सब बेनिफिट है दोस्तों ICICI GOLD के as compare to physical gold. अब सवाल ये आता है दोस्तों कि ICICI GOLD तो अच्छी बात है, इसको मैनेज कौन करता है? जो भी etf होता है दोस्तों उसको एक कंपनी मैनेज करती है। ICICI प्रूडेंशियल जो है कंपनी है ICICI GOLD के पीछे। ICICI प्रूडेंशियल क्या कर रही है, आपके बदले में गोल्ड खरीद रही है, उसको तिजोरी में रखते जा रही है और जैसे जैसे प्राइस ऊपर जाएगा आपको उसका बेनिफिट मिलते जाएगा। तो सिक्योरिटी वगैरह की सबकी जिम्मेदारी जो है ICICI प्रूडेंशियल की रहती है। तो यहाँ पर आपको कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दोस्तों etf का क्या होता है, etf एक स्टॉक का स्टॉक की तरह होता है जो कि स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट होता है, तो उसका एक प्राइस भी होता है दोस्तों। तो अगर हम गोल्ड खरीदने जाते हैं तो गोल्ड हमको मिलता है पैंतालीस हज़ार, छियालीस हज़ार या फिर एक ग्राम गोल्ड का प्राइस आजकल छियालीस सौ सैंतालीस सौ चल रहा है। तो यहाँ पे इन्होंने क्या किया, एक ग्राम गोल्ड को सौ हिस्सों में बांट दिया है। मतलब पैंतालीस सौ का आज का गोल्ड का प्राइस चल रहा है तो उसको हमको हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे तो लगभग फोर्टी फाइव रुपीज़ के आसपास हमको यहाँ पे प्राइस मिल जाएगा। तो इन्होंने क्या किया, एक ग्राम गोल्ड को हंड्रेड पार्ट में डिवाइड कर दिया है और उसका प्राइस रख दिया है forty two forty five rupees. तो दोस्तों ये बहुत अफोर्डेबल हो जाता है इस ETF को ख़रीदना। और दोस्तों जो कंपनी है इतना सारा आपके लिए गोल्ड खरीद रही है, सब चीज़ खरीद रही है, सब मैनेज कर रही है, तो उसके पीछे वो चार्ज भी लेती है। जो चार्ज होता है वो पॉइंट ज़ीरो फाइव परसेंट रहता है दोस्तों। जो भी आप अमाउंट लगाएंगे उसका point zero five percent yearly आपको ICICI Prudential चार्ज करेगी दोस्तों। और ऐसा नहीं है कि आपको अगर GOLD ETF लेना है तो आपके पास सिर्फ ICICI GOLD का ऑप्शन है दोस्तों। इंडिया में लगभग दस कंपनियां हैं जो कि आपको GOLD ETF प्रोवाइड करती है दोस्तों। सबके नाम यहाँ पे मैंने लिस्ट कर दिए हैं, जैसे GOLDBEES ये निप्पॉन इंडिया मैनेज करती है, S A T F gold ये S B I gold, S B I mutual fund इसको मैनेज करती है, कोटक गोल्ड कोटक के द्वारा मेंटेन किया जाता है, H D F C, H D F C A M C के द्वारा मैनेज किया जाता है, एक्सिस गोल्ड एक्सिस ए एम सी के द्वारा मैनेज किया जाता है दोस्तों। इसी तरह से दस GOLD ETF है। ज़रूरी नहीं कि आपको ICICI GOLD लेना है, जिस कंपनी के ऊपर आपको भरोसा है आप उसका etf ले सकते हैं दोस्तों। तो हम यहाँ पे कंपैरिजन देखेंगे फिजिकल गोल्ड और ICICI GOLD का चार्ट के ऊपर दोस्तों। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे चार्ट लगा लिया है, मैं इसको थोड़ा जूम कर लेता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो ऑरेंज वाली लाइन है वो किसकी लाइन है, ICICI GOLD की लाइन है, और जो ब्लू वाली लाइन है वो गोल्ड का प्राइस है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों हर कर्व में आपको, हर कर्व में आपको यहाँ पे सेम सेम मिल जाएगा। हर कर्व में आप देख सकते हैं कि लाइन एकदम ऊपर नीचे जा रही है, एकदम सेम जा रही है, मतलब सेम तरह से ट्रैक होता है। इसका मतलब हम सीधा सीधा बोल सकते हैं कि जो ICICI GOLD है अगर वो हम परचेज़ कर रहे हैं, इसका मतलब हम गोल्ड का प्राइस, गोल्ड को खरीद रहे हैं, क्योंकि हमको ये सब चार्ट में भी दिख रहा है दोस्तों। तो इसके बाद हम देख लेते हैं कि हम ICICI GOLD को किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों मान लीजिए आपको गोल्ड आपके घर में आपको पहनने के लिए नहीं ले रहा है, आपको सिर्फ इन्वेस्टमेंट पर्पज़ के लिए लेना है कि जैसे जैसे गोल्ड का प्राइस ऊपर जाए यार मेरे को उसका बेनिफिट मिल जाए, मेरे को गोल्ड से मतलब नहीं है। तो आप क्या कर सकते हैं, जाके सीधा सीधा आप गोल्ड ICICI GOLD खरीद सकते हैं, क्योंकि आपको एक तो सस्ता पड़ेगा, मेकिंग चार्जेस वगैरह कुछ नहीं लगेंगे। तो मतलब ये एक यूज़ हो गया ICICI GOLD का कि आप मतलब फिजिकल गोल्ड लेने की जगह आप ले लीजिए और आपको लगता है जब प्राइस बढ़ गया तो आप बेच सकते हैं। और इसी तरह से मान लीजिए आपको फ्यूचर में मान लीजिए गोल्ड ख़रीदना है, दस ग्राम बीस ग्राम, किसी भी शादी या फंक्शन के लिए, किसी के लिए भी आपको गोल्ड ख़रीदना है, पर आज आपके पास पैसे नहीं है, तो आप क्या कर सकते हैं, रोज़ मतलब महीने में एक बार, हफ्ते में एक बार, दिन में एक बार, जो भी है आप ICICI GOLD को परचेस कर करके यहाँ पे रख सकते हैं। तो इससे क्या होगा दोस्तों, धीरे धीरे आपको मतलब आपका गोल्ड एक्यूमुलेट हो जाएगा। मान लिया एक अमाउंट जो आपको चाहिए गोल्ड खरीदने के लिए, धीरे धीरे वो एक्यूमुलेट हो जाता है ओवर द ईयर, तो आप उसको क्या कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं और उससे जाके एक फिजिकल गोल्ड खरीद सकते हैं। तो इतने समय में क्या हुआ, जो भी गोल्ड का प्राइस ऊपर नीचे जाना था वो आपको साथ साथ उसमें मिलते जाएगा और आप फाइनली आप एक गोल्ड भी ले सकते हैं अगर आपको बाय करना है। तो इस तरह से आप ICICI GOLD को, गोल्ड के etf को यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत सारे etf के ऊपर मैंने वीडियो बना के रखे हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा और आपको प्लेलिस्ट का भी लिंक मिल जाएगा। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछना ना भूलिए। Thank you very much for watching this video.